हेलो दोस्तों आज हम बना रहे हैं काजू पनीर और आप हमारे साथ बीडियो में बने के रहें और कहां से देख रहे हैं ये कमेंट करके बताएं ये मैंने गैस जला दिये और अब मैं डालूंगी थोड़ा सा तेल ये मैंने आज बड़ी बोतल डाल दिये तो मैंने थोड़ा तेल दाल दिया है और इसमें डाला नमक क्योंकि पनीर है ना पनीर फिरिज से तो तेल एकदम आएगा इसलिए नमक डालो तो मैंने पनीर के डाल दिया है पनीर फिरिज में रखावा था ना इसलिए नमक डाला पहले तो यह पनीर डाल दिया है मैं अब पनीर को मैं हलका हलका ब्राउन करूंगी और देखो आप भी ऐसी करना नहीं तो तेल के छिट्टे आपके उपर आजेंगा अगर आपका पनीर फ्रेस रखावा बारी तो कोई बात नहीं तब नमक डालने के जुरत नहीं तो यह मैंने हलका ब्राउन कर दिया तो यह मैंने अब यह थोड़ा तेल मे प्याज का पेस्ट प्याज है अद्रक है लसन नहीं है प्याज अद्रक और यह पेस्ट मैंने डाल दिया है मैं इसको अच्छा से ब्राउन करूंगी यह मैंने टमाटर डाल दिया है तीन चार मिनाट तक अच्छा से भूनिये इसको जब ये अच्छा से भून जाएगा इसका कलर भी थोड़ा चेंज हो जाएगा देखो तेल निकल गया ना मैंने नमक डाला स्वाध अनुसार ज्यादा मत डालना और आप डालोंगी मसाला ये धनिया पाउडर है तो इसमें हल कि निसको अच्छा से भूनेंगे और दो तीन मिनट अच्छा से चलाएंगे इसको देखो हमारा मसाला बून गया है अब इसमें आम घरम पानी डालेंगे ठंडा पानी नहीं डालना है गरम पानी डालना है जोड़ा ना है दो कप कैता किया मैंने इस माण दाल पनीर केभा हम एक यह क्त में काजु गाजु यह धीया फिर पी काजु दिया पुला है बहुतनी सब्सब्सक्राइब गैं मां जुल्टी बंचलो कि दो परने जिसें एक फिर बंचलों करना भी यह सब्सका प्रै नवे ब्हुत कोई सबीद इग्दा होटल जैसा लगेगा आपको खाने में, तो यह मैंने डाल दिया है अब यह दो मिनट यह से पकाएंगे आप इसे बंद करते है मैंने रख दिया है अब यह खाने के लिए रेडी आप इसको खाईए, enjoy करिए और comment करके जरूर बताना कि आपको कैसे लगा मेरा काजू पनीर